कि हलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का मरे चैनल में तो दोस्तों आज के जो वीडियो का टॉपिक काफी इंट्रेस्टिंग है और मुझसे किसी ने सवाल किया तो मैंने सुचा इस पे एक वीडियो बना के आप लोगों को अच्छे से चैनल में अपने किसी क्रेडिट कार्ड से पैसे इस्तेमाल कर लिए उसके क्रेडिट लिमिट इस्तेमाल कर लिए तो अब क्या करते है कि आप जो अपने दूसरे किसी क्रेडिट कार्ड से जो है पहले वाले क्रेडिट कार्ड का जिससे आपने जो है इस पेंडिंग किया उसक इसी तरीके से आप करते जाते हैं मतलब एक पूरा साईगल इसी तरीके से चलता जाता है तो क्या ऐसा करना सही है और क्या हम ऐसा जो pega कर सकते हैं या फिर अगर तरीके से तीसरे से चैन बंता चला जाएगा और यह जो है मतलब आपस में दूसरे का बिल्खा पेमेंट आप जो है कई सारे क्रेड़िट कार्ट से कर रहे हैं तो क्या आप ऐसा अपने क्रेडिट कार्ट का उसके बाद आप जो अपने दूसरे क्रेड़ कार्ट से पहले वाले का पेमेंट करते हैं फिर पहले वाले से दूसरे का करते हैं तो जब आपको पैसों की जरूरत पड़ेगी या जब आपको अपने क्रेड़ कार्ट की जरूरत पड़ेगी जब आपको यूज करना होगा तो आप क्या करेंगे आपने ऐसे करकर के करकर के जो है दूसरे का बिल का पेमेंट करकर के चला तो लिया है लेकिन जब आपको जब फिर से ज़रूरत पड़ती है पैसे होगी जब आपको फिर से कुछ चीज की ज़रूरत हो जिए जो आपको अपने credit card से खरिदना होता है लेना होता है तो आप क्या करोगे ऐसे में अप्फंस जाओगे यानि कि आपको अपने credit card होया इसमें credit limit मौजूथ होगी फिर ऐसे में क्या होगा कि आपको फिर से दोनों credit card के बिल के payment करने होंगे और दोस्तों इसी तरीके से अगर आपके पास कई सारे credit card मौझूद हैं तो उसमें भी विलकुल यही वाला जो है नियम और यही वाला कानून अप्लाई होगा वहां पे भी एगर आपके पास कई सारे credit card हो उसमें से आपने किसी यह को इस्तेमाल किया और आपने जो फिर दू है आपको अपने पूरे credit card जितने भी आपने credit card का बिल का payment बकाया रखा उसको payment करना ही पड़ेगा नहीं तो आप आगे चलके फंस सकते हो पूरा trap में बहुत बुरी तरीके से फंस सकते हो तो बेहतर यही है कि देखिए अगर आप यह समझ के चलते हैं कि हमारे पास दो यह दो credit card से जादा credit card मौझूद है हमने किसी एक का इस्तेमाल किया और उससे फिर दूसरे का payment करेंगे फिर दूसरे से तीसरे का payment करेंगे यह दो credit card है तो एक दूसरे का payment एक दूसरे credit card से करते जाएंगे करते जाएंगे तो आप वैसे कर तो सकते हो उसमें कोई दिक्कत नहीं जब आपको पैसो के रिटिट काड के जब आपको कुछ लेना होगा तो आप ऐसे में क्या कर पाउगे आप क्या यही सोच के बैटो कि अमें सिर्फ एक ही बार क्रेट काड इस्तेमाल करना है उसके बाद जो आम एक दूसरे से उसका पेमेंट करते जाएंगे पिर आपको कभी क्रेट कार्ड इस्तेमाल नहीं करना है अब ऐसे में होता तो यह यह आपके पास मान कर चलिए दो क्रेडिट कार्ड मौझूद है उसकी लिमिट है 40-40,000 की दोनों की आपने जो कोई 30,000 का सामान ले लिया फिर आपने जो पहले वाले से अपने जो पहला अपने क्रेड़ कार् क्रेड़ कार्ड का पेमेंट कर दिया पहले वाले से अब आपको इसमें पैसे के जरुरूत पढ़ती है तो अब क्या करोगे यहां पर क्या करोगे अगर इसी तरही के सब पेमेंट करते जाओगे एक दूसरे का जा तो आप फिर यह खुद सोचे कि आपको आगे क्या कर्दे कार्ट बैर्मंट रहेजाए लेखें जब आप यह जो करेडिट क्रेडिय। उसरे से नहीं मुरू हाइजकों कि एक दम जो घुमा रहे हैं कंट लिटेकर आंगता है। एक बार आपने इस्तेमाल कर लिया फिर उसके बाद जो एक दूसरे का तीसरे का चौथे का पांचवे का इसी तरीके से करते जाओगे आगे आपको क्रेट कार्ड इस्तेमाल करने का मौका ही नहीं मिलेगा तो आप खुद अपना सेंस लगाईए इसमें कि क्या ऐसा करना सही है या फिर नहीं है आपको क्या credit card इस्तेमाल करना है या नहीं करना है आपको एक ही बार इस्तेमाल करना है या आगे भी आपको इस्तेमाल करना है अगर आपको सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल करना है तो आप जो ऐसा करो जिन्दगी भर आप जो एक दूसरे का payment करते रहो करते रहो आगे आपको credit card करने का कभी मोका यह चांस ही नहीं मिलेगा तो जिसने भी मुझसे यह सवाल किया तो अमीद करता हूँ कि अगर एक ही बड़ इस्ते माल करते हैं तो यह सब हैक बड़ करे एक है यक-दो आप कर קिरेड़ करना है तो हम समझ पर बिल्का पेमेंट ना है सही तरीके से करना है अब इस तरह सेह आप कर सकते हैं किन उसके बाद आप इस्तेमाल नहीं कर पा होगे मैंने वही एक्जांबल दिया ना दो क्रेट काड़ आपके पास मौझूद है एक की लिमिट 40,000 दूसरी की लिमिट 40,000 पचास जार आपने जो है किसी एक से इस्तेमाल किया 30,000 उसके बाद जो है आपने जो जिसमें लिमिट कर दिया फिर जब उसकी बार यह जिससे आपने जो पहले वाल किट काड का बिल का पेमेंट किया था फिर आपने इससे पेमेंट कर देपर आपको जब पैसों के जरुरूरत पड़ दी तब आप क्या करोंगे जिसमें क्रेट लिमिट मौझूद अगर आप उसका इस्तेमाल कर लोगे तो फिर तो क्या होगा फिर आपको पैसो की जरूरत पढ़ जाएगी फिर वहां पे कमीarrive अ झाय YE प ơi फिर किमेंट करना ही करना है वह भी दोनों का करना पढ़ जाएगा में तो इह का करके फिर से आप प्रोछ करना पढ़नी को तो बात आप समझेए कि अगर आपको क्रिट करड़ इस्तेमाल करना है, तो आप पूरा पूरा बेल का पेमेंट कर दीजिए, बेहतर यही है, और वैसे यहीं क्या है, अगर आप अपने दिमाग लगा-लगा के पेमेंट करना चाहते हो, तो इसमें भी कर सकते, कोई दिक्कत न आपको खुछ समझना है कि आपको क्रेट काड इस्तेमाल करना है लाइफ टाइम के लिए फिर नहीं और अगर आपको जो नहीं करना है कि बार इस्तेमाल करके आपको इसी ट्रैप में रहना है तो आप जो कर सकते हैं वैसे मैं आप लोगों बताना चाहूंगा ऐसा बहुत से करते हैं कि हम वह अपने ट्रिक लगाते हैं जैसे मैं अभी आपको बता है पचास जार के लिमिट चालिस जार की लिमिट तो उसी में जो है किसी में 30,000 रुपे खर्च किया तो जिसमें लिमिट जादा होती है जिसमें लिमिट मौजूद होती है मतलब उससे पेमेंट कर द तो इसमें भी बहुत जादा मतलब साउधानी बरतनी पड़ती है, नहीं तो सिबिल वगेरा का भी चक्कर पड़ जाता है, अगर आपने लेट किया तो वहापे आपके जो है सिबिल इसकुर पे भी असर पड़ जाएगा, और यह बहुत ही जो शातिर दिमाग के लोग होते है वही लोग यह सब करते हैं, मैं आपको यही से लादेना चाहता हूँ, गर आप एकदम टेंशन फिरी इस्तेमाल करना चाहते है, अपने क्रेडिट कार्ट का एकदम पूरी आजादी के साथ, तो आप जिस क्रेडिट कार्ट का अपने इस्तेमाल करिए, उसके बाद आपने दूसरे क्रेडिट कार्ट का इस्तेमाल करिए, क्या जरूरत है ऐसे चक्करों में पढ़ने की, कभी भी आपको जरूरत पढ़ सकती है, बड़े अमांट की, और आप जो ऐसे में फंस जाओगे, और अगर आप क्रेडिट कार्ट लिए हो, तो यह समझ लीजिए कि एक तरह क लोनी दिया गया है, जो आपके जरूरत के काम आ सकता है, कभी भी आपको जरूरत पढ़ सकती है, तो आप उसको काम में ले सकते हो, जब आप ऐसा करोगे, तो जब आपको जरूरत पढ़ेगी, तब आप फंस जाओगे, तो इसको आपको सोच समझ के इस्तेमाल करना है, औ तो बहुत बुरा फस होगे और वहां पर आपको बहुत जादा दिक्कत आ सकती है तो बस कुछ मतलब कि टाइम के लिए आप ऐसा करिए तो सही है लेकिन इसको अगर आप यह समझो कि लाइफ टाइम के लिए हम करेंगे तो ऐसा करने से आप बचिए बहतर ही होगा आपको मैं यह एडवाइस देना चाहूं मतलब मैं यहां पर आपको जो किसी भी तरह कोई फालतू चीज नहीं बताने वाला हूं कि आप ऐसा करें वाइसा करें बैंक को जो चूना लगाएं अब जो भी करो अपनी जितने बैंकिंग के काम है सभी साफ सुतरे रखो ताकि आपको आग सही है या गलत है कि आप ऐसा करते हैं यह मुझे आप कमेंड में जरूर बताइएगा और वीडियो को शेर कर दी ताकि दोसरे लोगों को भी इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हो जाए और वीडियो अगर आपको पसंद आ तो क्या करना आपको लाइक कर देना है औ और सब्सक्राइब कर लिया है तो फिर बैल आइकन को भी दबा लिजिएगा और अल सेलेक्ट कर लिजिएगा ताकि जब भी वीडियो में अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप से को भी वीडियो मिसना होने पर दोस्तों वीडियो दखने के अपलाओं का बहुत बहुत थैंक्यू धन्यवाद शुक्रिया